आज बे आपको पुरे स्वाज में बताने जा रहे हैं तो क्या हुआ मैं वीडियो बना खैसरो मुझे की बता बठाब तक यह बाज पर टारे चुरूरी कि इना बत्तू का सुम्हें होगे यह नहीं बता है क्योंकि मैं सब बूरा हुआ है इस वीडियो को पंजाब पुलिस, केजरीवाल, मौधी सरकार हर जगा ट्यूटर पे जरूर शेयर करना है ताकि जल्दी से जल्दी आक्शन लिया जाए जिलोंने मेरे सदासा किया आपको बता होगा थोड़े दिन पहले मैंने एक पॉपलैटी के उपर एक वीडियो बनाई थी पॉपलैटी में क्या चीज़े चल रही है और मैंने फैक्ट रखे थे जो रखने थे उस वीडियो से किसी को बुरा लग गया मैंने किसी को गाली नहीं दी, किसी को फालतू नहीं बोला मैंने सिरफ फैक्ट रखे थे वो किसी को बुरा लग गया, उसने मुझे फोन किया जिसका नाम धा डाकू डाकू ने मुझे फोन किया, मैं सांस में नहीं ले पा रहा हूँ मेरे नाथ के पूरी हड़ियां तूट गई है यहां सरजरी वही है मेरे हाथ के हंदर चोट लगी है मेरे हाथ के हड़ी तूट गई है मेरे पीठ में बहुत चोट लगी है मेरे पैर के हड़ी तूट गई है मैं किस तरीके से वीडियो मना रहा हूँ आप तक पहुंचा रहा ह विदि उन्न दो 17 कि अरो कुछा कि ट्राने की पूरी कोशिश अचुछा उससों अystivity दरो एक만 को necessities तो बात बात हुई जो मैंने उसको पूर बात होुए चोड़ी सी बस बात करा हैं कोक हा या इतनी बात हुई मैंने उसका phone card दिया फिर उसने काफी सारे बंदों से मेरा address निकलवाने की कोशिश की और मेरा address निकलवाया उसके बाद उसने किया कि आप मुझे नहीं बता बट आज परसो की बात बतारो परसो डाकू ने मुझे धंगी दी थी आज मेरे घर पे सुबे 6 वगे मैं सो रहा था कोई gate खट खट आता है ममी gate पे जाते है ममी पूछते कौन तो वो बोलते पारस से मिल रहा तो ममी वो लगा चलो कोई दोस्त होगा ममी ने gate खोल दिया उन सब के पास हत्यार थे लोहे की रोड थी आठ बंदे आये थे वो सीधा मेरे कमरे में आये ममी को धक्का मार के उनने गिरा दिया और वो मुझे पागलो की तरह मारने लग गए मैं उठा मैने उसे पूछने की कोशिश की भाई हुआ क्या बात तो बताओ वो कुछ नहीं बोल रहे एक बंदा वीडियो बना रहा था बाकी सब मुझे मार रहे थे मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया मैं अद्मरा हो गया एक तरह से ब्योशी हो गया इतना मारा उनने इतना मारा मुझे मेरे हाथ की हड़ी मेरे पैर की हड़ी मेरे नाथ की हड़ी मेरे शरीर में इतने सारे जख़ब हो गए हैं मैं बहुत मुश्किल से वीडियो मना रहा हूँ आप तक ये बात पहुचा रहा हूँ मुझे आप सबी के सपोर्ट की जरूरत है जितने चैनल और यूज वाले सब को ये वीडियो टैक करो और खास कर ट्वीटर पर ये वीडियो शेर करो सब लिक शेर करो मौदी सरकार को, केजरी वाल को और पंजाब पुलिस को क्योंकि मैं पंजाब से हूँ मैंने इसके खिलाख पंजाब पुलिस से बात की उनका कोई अच्छा रिस्पोंस नहीं आया वो बोलते कि हब कर रहे हैं तैकी कट कर रहे है बट कोई मेरा हाल चल पूछने नहीं आया कोई पूस्ताच नहीं कुछ भी अपडेट नहीं है तो मैं हाज जोड के आप सभी से रिक्वेस्ट करता हो कि आप अगर चाओगे तो मुझे जरूर इंसाफ मिलेगा एंड जो आठ बंते मुझे मारने आये थे वो गाड़ी पे आये थे दो बाइक थी एक एक्टिवा थी एंड सब के पास हत्यार थे जो मुझे बचाने आ रहा था उसको भी भगा रहे थे बोल रहे थे हम तुमें भी मारेंगे हमारे पास हत्यार है अगर कोई आगे आया तो जाव से मारतें के धंकी दे रहे हैं मुझे नी पता इस वीडियो के बनाने के बाद मैं बच्चों करके नहीं क्यूंकि बहुत ज्यादा चोटे लगी हैं सांस भी नहीं ले पा रहा हूं मुझे सांस ले रहा हूं कुछ खानी पा रहा हूं और बहुत ज्यादा सीरियस कंडिशन है और अभी वो दोबारा भी हमला कर सकते हैं डो आइडिया बट अभी मैं अपने इस वाले घट से कंयोर शिफ्ट हो रहा हूं शिफ्टी के लिए बट आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत जरूरत है इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करो हर न्यूज चैनल पर हर बंदे के पास ये वीडियो जानी चाहिए ताकि मुझे मेरे को वो मिले क्या गयता है उसे इंसाफ मिले प्लीज इतना काम आप कर सकते हो सब को बता है मैं कैसा हूँ आस तक मैंने किसी को कुछ बुरा नहीं बोला कुछ बुरा नहीं किया आपका प्यार और सपोर्ट चीए बस बाकि मिलते हैं अगर बचे तो